इतिहास की सबसे बड़ी ट्रेन डकैती, सोलह लुटेरों ने लूट लिए तीन सौ करोड़। इतिहास के पन्नों में दर्ज है ये डकैती। ये कहानी है उन्नीस सौ तिरसठ की, जब ब्रिटेन की रॉयल ट्रेन ग्लासगो से लंदन के लिए निकली थी। धीरे धीरे ट्रेन की रफ्तार बढ़ती जा रही थी और देखते ही देखते ट्रेन हवाओं से बात करने लगती है। किसी को इस बात का अंदाजा तक नहीं था कि ट्रेन के अंदर इतिहास की सबसे बड़ी ट्रेन की डकैती को अंजाम दिया जा रहा है। ये शब्द सुनने में किसी रोमांचक फिल्म से कम नहीं लगते। ऐसे सीन को आपने किसी ना किसी फिल्म में जरूर देखा होगा। फिल्मों को देखकर ऐसा लगता है कि ये तो हो ही नहीं सकता, लेकिन सोलह लुटेरों ने उस नामुमकिन को मुमकिन किया और एक ऐसी मुश्किल डकैती को अंजाम दिया जिसने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया। ये कहानी किसी फिल्म से प्रेरित नहीं है, लेकिन एक फिल्मी अंदाज में ही इस डकैती को अंजाम दिया गया था। प्लानिंग पूरी फुल प्रूफ थी और फिल्मी अंदाज में करोड़ों अरबों रुपए की लूट को अंजाम दिया गया। तीन सौ करोड़ की डकैती में किसी भी हथियार का इस्तेमाल नहीं हुआ था। ये सबसे बड़ी बात है। सिर्फ एक लोहे की रोड थी जिसके दम पर उन्होंने चलती ट्रेन से नोटों के भरे एक सौ अट्ठाईस बक्सों को चुरा लिया था। लेकिन इस चोरी के कई साल बाद, यानी लगभग साठ साल के बाद, एक शख्स हमेशा पहेली बना रहा। एक ऐसा शख्स जिसने इस ट्रेन की robbery के लिए इनसाइड इंफॉर्मेशन दी थी। वो कौन था, उसका नाम क्या था, ये सारी चीज़ें पहेली बनी रही। इस चोरी को कैसे अंजाम दिया गया, जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। इंग्लैंड में एक ट्रेन चला करती थी जिसका नाम था रॉयल ट्रेन। ये एक मेल ट्रेन थी जिसमें डाक से रिलेटेड चीज़ें जाया करती थी और इत्तेफाक से इसी ट्रेन में एक चोरी की प्लानिंग होती है। अब सवाल ये है कि एक मेल ट्रेन जिसमें डाक विभाग है और पोस्टल सर्विस की चीज़ें जा रही हैं, उसमें डाका डालकर क्या करेंगे? लेकिन जिस गैंग ने इस robbery की प्लानिंग की थी उसको एक इनसाइडर से पता चला कि सात अगस्त उन्नीस सौ तिरसठ को इस डाक विभाग की गाड़ी में करीब एक सौ अट्ठाईस बॉक्स होंगे और उसमें पैसे होंगे जो लंदन पहुंचेंगे, क्योंकि वहां की मार्केट में, बैंक में हर जगह करेंसी की कमी हो गई थी। लोगों को और दिक्कत ना हो उसके लिए इसी ट्रेन के जरिए एक सौ अट्ठाईस बॉक्स में लगभग तीन सौ मिलियन पाउंड यानी करीब तीन सौ करोड़ रुपए थे। लुटेरों ने लूट से एक महीना पहले ही इसकी प्लानिंग शुरू कर दी थी। गार्डन गुडी, बस्टर एडवर्ड और bruce reynolds पूरी लूट के मास्टरमाइंड थे। ये तीनों रॉबर्स ही थे लेकिन इससे पहले इनके पास ट्रेन में robbery का अनुभव नहीं था, इसीलिए इन्होंने ब्रिटेन के ही तीन और शातिर अपराधियों को अपनी गैंग में शामिल किया जो train robbery में माहिर थे। इसके अलावा ट्रेन के बारे जानकारी रखने वाले एक पूर्व ड्राइवर को भी इस डकैती का हिस्सा बनाया गया। इसके अलावा इस लूट में कार्डर नाम के टेक्नीशियन को भी शामिल किया गया, जिसका काम था रेलवे सिग्नल को खराब करना। कुल मिलाकर इस लूट के लिए सोलह एक्सपर्ट लोगों का एक गैंग तैयार हुआ। लंदन से कुछ घंटे पहले पड़ने वाले एक ट्रैफिक सिग्नल पर ये सारे लुटेरे खड़े हो गए। उन्होंने सिग्नल की ग्रीन लाइट को एक पेपर से ढक दिया और उसके बाद बैटरी की मदद से रेड लाइट को ऑन कर दिया। ट्रेन आठ अगस्त की सुबह करीब तीन बजे इस सिग्नल पर पहुंची। अट्ठावन साल के जैक मिल्स ट्रेन चला रहे थे। तभी रास्ते में लाल सिग्नल देख उन्होंने तुरंत ट्रेन को रोक दिया। ट्रेन के रुकते ही पहले से तैयार ये सोलह लुटेरे ट्रेन के अंदर दाखिल हुए। इसमें से एक ने इंजन में जाकर ड्राइवर जैक के सिर पर लोहे की राड से जोरदार वार कर उन्हें बेहोश कर दिया। उसके बाद ये लोग इंजन की पीछे वाली बोगी में पहुंच गए, जहां एक सौ अट्ठाईस बॉक्स के अंदर तीन सौ मिलियन पाउंड यानी करीब तीन सौ करोड़ रुपए थे। प्लान के मुताबिक लुटेरों ने बाहर एक ट्रक को पहले से ही तैयार रखा था। लुटेरों ने सिर्फ पंद्रह मिनट में इन बक्सों को ट्रक में लाद दिया और फिर उन्हें लेकर फरार हो गई। कई सालों तक पुलिस छानबीन करती रही, लेकिन कई सालों बाद पुलिस को इन लुटेरों को पकड़ने में कामयाब मिली, लेकिन ट्रेन से चोरी हुआ सारा पैसा कभी वापस नहीं मिल पाया। यह इतिहास में हुई सबसे बड़ी लूट थी, जिसे the great robbery के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, आपकी इसके बारे में क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।